नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। बिहार में अगले तीन दिनों तक भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मानसून की सक्रियता के बीच मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है, जिसमें बताया गया है कि करीब 24 जून तक पूरे सूबे में मध्यम दर्जे की बारिश दर्ज की जाएगी, लेकिन 24 से लेकर 25 जून यानी कि 25 जून का जो दिन होगा उस दिन भारी बारिश के अलर्ट जारी किए गए हैं। जिन जिलों में भारी बारिश के अलर्ट जारी किए गए हैं उनमें से शिवहर, सीतामढ़ी, दरभंगा, पश्चिमी पूर्वी चंपारण है, जिसमें बताया गया है कि 25 जून को भारी बारिश हो सकती है, वज्रपात भी हो सकते हैं। इसको लेकर मौसम विभाग ने अभी से ही चेतावनी दे दी है कि पहले से ही सभी लोग सतर्क और सचेत रहें। इसके साथ ही आपको बता दें कि पिछले कई दिनों से लगातार सूबे में बारिश हो ही रहे हैं और उसी तरीके से जो बारिश की तेज है, जो सक्रियता है, वो बहुत ही ज़्यादा पूरे बिहार में इस बार देखने को मिल रही है। हालांकि पहले से ही आसार जताए गए थे, बताया गया था कि इस बार मानसून के अच्छे मानसून जो होगा बहुत ही अच्छा होगा और बारिश जो है बहुत ही अच्छी होगी, जिससे किसानों को भी अच्छी खेती की उम्मीद है। इससे पहले पिछले 24 घंटे के दौरान आरा के अलावा भोजपुर, बक्सर, रोहतास जिला में जहां बारिश हुई है तो वहां जहानाबाद में बारिश रिकॉर्ड 80 मिमी दर्ज की गई है। जहानाबाद जिले की बात करें तो सबसे अधिक वर्षा मखदुमपुर में हुई। वहीं गया के टिकारी समेत अन्य इलाकों में भी मानसून की मूसलाधार बारिश हुई है। दरअसल मानसून आगमन के साथ ही बिहार में पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता लगातार बनी हुई है, इसलिए लगातार बारिश हो रही है। भारी बारिश के कारण जहां प्रदेश के अधिकांश इलाकों में तापमान में गिरावट दर्ज की गई, तो वहीं कृषि कार्य में लगे किसानों को भी इससे राहत मिली है। मंगलवार तक के लिए जारी मौसम पूर्वानुमान में अंदाजा लगाया गया है कि राज्य के कई जिलों में तेज बारिश की स्थिति रहेगी। वहीं राजधानी patna में भी बादल समेत बूंदाबांदी और मध्यम बारिश के आसार हैं। लगातार हो रही बारिश से इस बार बिहार में किसानों को भी अच्छी खेती की उम्मीद है। जहां एक तरफ पूरे बिहार में मानसून की सक्रियता बढ़ गई है, तो ऐसे में बाढ़ की संभावना भी ज़्यादा बढ़ती हुई दिख रही है। वो इसलिए क्योंकि कई सारे ऐसे नदी हैं जिसका जल स्तर जो है अभी से ही ऊपर जा चुका है और अगर तेज बारिश होती है तो कहीं ना कहीं पूरे बिहार में बाढ़ की स्थिति भी बन सकती है। ऐसे में अभी से उसकी तैयारी भी शुरू कर दी गई है। इसलिए मौसम विभाग की तरफ से लगातार हर एक बार चेतावनी जारी कर दी जा रही है और इस बार बताया गया है कि 25 जून तक यानी कि अगले तीन दिनों तक भारी बारिश बिहार में होने वाली है। ज्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।